चर्चा vastu shastra की। vastu shastra में आज हम बात करेंगे घर की दिशाओं के अनुसार पर्दों के रंग के बारे में। vastu shastra में हर एक दिशा का संबंध किसी न किसी खास रंग से होता है और अगर उसके हिसाब से घर की साज सज्जा की जाए तो वास्तु के अप्रतिम लाभ देखने को मिलते हैं। साथ ही कई तरह के वास्तु दोषों से भी छुटकारा मिलता है। अतः इस कड़ी में आज हम सबसे बात करेंगे घर की पूर्व दिशा में पर्दों के रंग और उससे मिलने वाले लाभ के बारे में। vastu shastra के अनुसार घर की पूर्व दिशा में हरे रंग के पर्दे लगाना अच्छा माना जाता है। किसी भी कमरे की पूर्व दिशा में हरे रंग के पर्दे लगाने से उस कमरे में रहने वाले लोगों के पैरों में किसी प्रकार की समस्या नहीं रहती और उनके पैर मजबूत रहते हैं। इसके अलावा घर में बड़े बेटे के साथ संबंध अच्छे बने रहते हैं और जीवन की गति में उस किसी प्रकार की परेशानी का सामना नहीं करना पड़ता। vastu shastra में कल हम बात करेंगे घर की पश्चिम दिशा में पर्दों के रंग के बारे में।